नमस्कार, स्वागत है SAFALTA IAS में। आज की क्लास में हम पढ़ने जा रहे हैं चम्बल नदी के बारे में, ठीक है। तो चम्बल नदी के उद्गम से लेकर इसका मुहाना और चम्बल नदी मध्य प्रदेश, राजस्थान और उत्तर प्रदेश के किन-किन जिलों से प्रवाहित होती है और चंबल नदी की कौन-कौन सी सहायक नदियाँ हैं और उनका उद्गम भी किस-किस जिले से होता है। तो आज की क्लास में हम चंबल नदी के बारे में संपूर्ण अध्ययन करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले मध्य प्रदेश के अंदर पूरे के पूरे अपवाह तंत्र को एक बार समझ लेते हैं कि मध्य प्रदेश का पूरा अपवाह तंत्र किस तरीके से कार्य करता है। तो मध्य प्रदेश के अपवाह तंत्र की अगर हम बात करें तो मध्य प्रदेश को नदियों का मायका कहा जाता है। इस आधार पर हम ये कह सकते हैं कि मध्य प्रदेश की जो नदियाँ हैं वो अधिकांश नदियाँ अन्य राज्यों में प्रवाहित होती हैं। तो मध्य प्रदेश राज्य की जो नदियाँ हैं वो अन्य राज्यों से जाकर मिल जाती हैं, तो इसलिए मध्य प्रदेश का नाम क्या है, नदियों का मायका। इस आधार पर हम देखेंगे यहाँ पर तो मध्य प्रदेश में जितनी भी नदियों का उद्गम होता है वो सारी की सारी उत्तर पूर्व दिशा की ओर प्रवाहित होती हैं। और इसका कारण क्या है कि मध्य प्रदेश का जो पठारी भूभाग का जो ढाल है वो उत्तर पूर्व की ओर है, इसलिए सारी की सारी नदियाँ किस दिशा में प्रवाहित होती हैं, उत्तर पूर्व दिशा में प्रवाहित होती हैं। कुछ जो पठारी क्षेत्र के दक्षिण की नदियाँ हैं वो दक्षिण दिशा में प्रवाहित हो जाती हैं और कुछ नदियाँ हैं जो भ्रंश घाटी के कारण, तो भ्रंश घाटी के कारण ये पश्चिम पूर्व से पश्चिम दिशा में प्रवाहित होती हैं। तो सामान्यतः मध्य प्रदेश का जो स्लोप है वो उत्तर पूर्व की ओर मिलता है। यहाँ पर हम ये देखेंगे कि नर्मदा नदी इस क्षेत्र से निकलने के बावजूद भी ये पश्चिम दिशा में प्रवाहित हो रही है। इसका कारण ये है कि ये भ्रंश घाटी में प्रवाहित होती है। तो भ्रंश घाटी में प्रवाहित होने के कारण इसकी सामान्य दिशा क्या है, पश्चिम से पूर्व की, सॉरी पूर्व से पश्चिम की ओर हो जाती है। इस आधार पर ये जो नदियाँ यहाँ पर जाती हैं ये अरब सागर के अंदर खंबात की खाड़ी में गिरती हैं। यहाँ पर जितनी भी नदियाँ जाती हैं ये गोदावरी तंत्र के साथ मिल जाती हैं और उत्तर पूरब में जितनी भी नदियाँ जाती हैं ये गंगा यमुना तंत्र के साथ जाकर मिल जाती हैं। इसलिए मध्य प्रदेश को क्या है, नदियों का मायका कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पर स्वतंत्र प्रवाह कम मिलता है और बहुत कम नदियाँ मिलती हैं जो बाई चांस ही कोई ऐसी नदी हो जो अन्य राज्य से मध्य प्रदेश के अंदर एंटर करती हो। तो सारी नदियाँ मध्य प्रदेश से कहाँ पर है, बाहर की ओर जाती हैं। तो इसलिए इसको दो पार्ट में हम डिवाइड करते हैं। एक कहलाता है हमारा स्वतंत्र प्रवाह और एक कहलाता है सहायक नदियों का प्रवाह। स्वतंत्र प्रवाह का मतलब है ऐसी नदियाँ जो किसी अन्य नदी से ना मिलकर डायरेक्ट समुद्र के अंदर जाके मिल जाती हैं। तो इसके अंदर जो हमें मिलती है वो है नर्मदा नदी, ताप्ती नदी और माही नदी। तो मध्य प्रदेश की नर्मदा, ताप्ती और माही तीन ऐसी नदियाँ हैं जो खंबात की खाड़ी अरब सागर में जाकर गिरती हैं।
तो ये तीन नदियाँ कहाँ पर जाती हैं? अरब सागर में। और इनकी जो दिशा है वो क्या रहती है? पश्चिम की ओर। तो ये किस तरह प्रवाहित होती हैं? पश्चिम की ओर। इसलिए हम इसको वेस्ट फ्लोइंग नदी कह सकते हैं कि ये पश्चिम की ओर प्रवाहित होने वाली नदियाँ हैं। इसके बाद सहायक तंत्र के अंदर मैंने कहा है कि या तो ये गंगा यमुना तंत्र के साथ मिलेंगी या फिर गोदावरी तंत्र के साथ मिलेंगी, इसलिए यहाँ पर हम इसे दो पार्ट में डिवाइड करते हैं। तो एक कहलाता है यमुना गंगा का ड्रेनेज सिस्टम, जिसका डायरेक्शन रहता है उत्तर पूर्व दिशा में, और एक कहलाता है यहाँ पर गोदावरी ड्रेनेज सिस्टम, जिसका जो डायरेक्शन है वो रहता है साउथ फ्लोइंग, मतलब दक्षिण की ओर डायरेक्शन रहता है। इसके अंदर मिलने वाली नदियों में चंबल, सिंध, बेतवा, कैन, टोन, सोन, जोहिला मिलती हैं, जिसमें से चंबल, सिंध, बेतवा ये यमुना नदी के साथ जाकर मिलेंगी और टोंस और सोन ये गंगा नदी के साथ जाकर मिल जाती है। तो पूरा गंगा नदी का प्रवाह। इसके अलावा ये जो चार नदियाँ हैं, वेन, गंगा, पेंच, वर्धा, ये आपस में एक दूसरे के साथ मिलने के बाद फाइनली गोदावरी नदी के साथ ये विलुप्त हो जाती हैं। तो इस तरीके से हम पूरे सिस्टम को तीन पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, स्वतंत्र प्रवाह, गंगा यमुना का ड्रेनेज और गोदावरी का ड्रेनेज। क्लियर हुआ यहाँ तक? इस सारे ड्रेनेज के अंदर सबसे पहले हम समझेंगे गंगा यमुना का ड्रेनेज, और गंगा यमुना के ड्रेनेज के अंदर आज की क्लास में हम पढ़ेंगे केवल चंबल नदी के बारे में, क्योंकि चंबल नदी को हमें बहुत डिटेल से पढ़ना है, बहुत, और इसकी सारी की सारी सहायक नदियों को भी हम यहाँ पर समझने का प्रयास करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले चंबल नदी, ये ड्रेनेज एक बार यहाँ पर समझ सकते हैं, ये आपकी चंबल नदी। चंबल नदी से आगे जाएँगे तो यहाँ पर हमें मिलेगी सिंध, सिंध के बाद मिलती है बेतवा, बेतवा के बाद मिलती है केन नदी। ये सारी नदियाँ यमुना नदी से जाकर मिल जाती हैं और उसके बाद मिलती है हमें गंगा नदी, तो यमुना भी खुद जाके गंगा नदी में मिल जाती है। इसके बाद टोंस नदी, टोंस के बाद सोन नदी, ये दोनों नदियाँ भी गंगा नदी के साथ जाकर मिल जाएँगी। इसके बाद नर्मदा नदी पूरब से पश्चिम की ओर प्रवाहित होती है। नर्मदा के दक्षिण में ही ताप्ती नदी पश्चिम से पूर्व में प्रवाहित होती है और इसके ऊपर एक माही नदी मिलती है। वेनगंगा नदी दक्षिण की ओर प्रवाहित होती है, वेनगंगा से ही वर्धा और पेंच नदियाँ मिलती हैं और सारी नदियाँ गोदावरी से जाकर मिल जाती हैं। तो सबसे पहले आज की क्लास में हम समझेंगे यहाँ पर चंबल नदी के बारे में, चंबल नदी सिस्टम के बारे में। तो चंबल नदी की अगर हम बात करें, सबसे पहले इस चंबल नदी का संबंध तीन राज्यों से मिलता है। सबसे पहले इसका जो उद्गम राज्य है वो मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश के साथ साथ ये राजस्थान की सीमा बनाती है और राजस्थान से निकलने के बाद ये उत्तर प्रदेश में पहुँच जाती है। तो तीन राज्यों में इस पूरी नदी का प्रवाह मिलता है, मध्य प्रदेश, राजस्थान और उत्तर प्रदेश। मध्य प्रदेश के महू जानापाव की पहाड़ियों से इस नदी का उद्गम होता है। इसके बाद ये मध्य प्रदेश से प्रवाहित होते हुए राजस्थान और फिर राजस्थान और मध्य प्रदेश की सीमा बनाते हुए उत्तर प्रदेश में इटावा के पास यमुना नदी से जाकर मिल जाती है। तो इस तरीके से ये नदी का पूरा आप ड्रेनेज याद रखेंगे। अब इसका पूरा जो ड्रेनेज याद रखेंगे वो आपको मध्य प्रदेश और राजस्थान और उत्तर प्रदेश तीन जगह समझना है। सबसे ज्यादा जो ड्रेनेज वो मध्य प्रदेश के अंदर है, उसके बाद हमें पूरा राजस्थान का सिस्टम समझना है। उत्तर प्रदेश का केवल इटावा वाला बेल्ट यहाँ पर आता है। तो मध्य प्रदेश के अंदर इसकी अगर बात की जाए तो इस नदी का उद्गम इंदौर के जानापाव महू से इस नदी का उद्गम होता है। इंदौर की जानापाव पहाड़ियों से निकलने के बाद ये इंदौर जिले में प्रवाहित होती है। इंदौर जिले से निकलने, जैसे ही इंदौर जिले में ये नदी प्रवाहित होगी, इंदौर के आगे यह नदी पहुंचती है उज्जैन के अंदर। तो दूसरा जो प्रवाह इसका मिलता है वो उज्जैन जिले के अंदर मिलता है। तो इंदौर से निकलने के बाद प्रवेश करेगी कहां पर? उज्जैन में। उज्जैन से निकलने के बाद ये नदी अगला जो डिस्ट्रिक्ट मिलेगा वो है रतलाम। तो उज्जैन से निकलने के बाद प्रवेश करती है कहां पर? रतलाम में। रतलाम से निकलने के बाद ये प्रवेश कर जाएगी मंदसौर में। तो इस तरीके से मध्य प्रदेश के अंदर यहाँ पर हमें जो प्रवाह मिलता है वो चार जिलों के अंदर मिलता है, इंदौर, उज्जैन, रतलाम, मंदसौर। इन मंदसौर के बाद जैसे ये मंदसौर को क्रॉस करती है तो मंदसौर के बाद ये नदी राजस्थान में प्रवेश कर जाएगी। अब राजस्थान में ये किन किन जिलों से जाकर प्रवाहित होगी और किस जिले में जाकर ये चंबल नदी से के साथ मिलेगी, उस चीज को हम राजस्थान के मैप में समझेंगे। तो आधा मैप हम मध्य प्रदेश में पढ़ेंगे और बाकी का जो मैप है हम राजस्थान के साथ पढ़ेंगे। क्लियर हुआ इतना? तो ये अभी आपको केवल चार जिले याद रखने हैं। इसके बाद मंदसौर जिले के अंदर ही इस नदी पर एक डैम बनाया गया जिसका नाम है गांधी सागर जलाशय। तो गांधी सागर डैम का निर्माण किस नदी पर किया गया है? मंदसौर जिले में ही इस नदी पर किया गया है। तो चंबल नदी पर ही मंदसौर में क्या स्थित है? गांधी सागर। और इसी गांधी सागर में एक नदी आकर मिलती है जिसको कहते हैं शिवना नदी। इसलिए शिवना नदी को चंबल की ही सहायक नदी कहा जाता है। तो लेफ्ट हैंड की एक महत्वपूर्ण नदी है जो मंदसौर में गांधी सागर जलाशय में ही चंबल नदी से जाके मिल जाती है। तो पहली सहायक नदी हो गई हमारी शिवना नदी। इसके बाद इंदौर के काकरी बरड़ी से ही एक नदी का उद्गम होता है जिसे कहा जाता है क्षिप्रा नदी। बहुत ही महत्वपूर्ण नदी है यहाँ पर क्षिप्रा नदी। तो इंदौर के काकरी बरड़ी से किसका उद्गम होता है? क्षिप्रा नदी। क्षिप्रा नदी इंदौर से निकलने के बाद प्रवेश कर जाती है देवास के अंदर। तो क्षिप्रा नदी इंदौर से निकलेगी और एंटर करेगी कहां पर? देवास में। देवास से निकलने के बाद ये नदी प्रवेश करती है उज्जैन में। तो कहां प्रवेश करेगी? पहले इंदौर से इस नदी का उद्गम होगा, इंदौर से निकलने के बाद ये नदी इंटर करेगी देवास में। क्लियर हुआ?
देवास के बाद जब हम आगे पढ़ेंगे तो ये नदी प्रवेश कर जाएगी उज्जैन में, सेम आ जाएगी, तो सेम डायरेक्शन में पहुँच जाएगी उज्जैन में। और उज्जैन से प्रवाहित होते हुए ये नदी राजस्थान और मध्य प्रदेश की सीमा, मतलब रतलाम ज़िले की राजस्थान की सीमा बनाते हुए मंदसौर में इस नदी से जाकर मिल जाती है। तो चंबल नदी का अपवाह हमें चार राज्यों के अंदर, जिलों के अंदर मिलता है, इंदौर, उज्जैन, रतलाम और मंदसौर अभी तक। और उसी तरीके से क्षिप्रा नदी का उद्गम भी सेम हमें मिलता है इंदौर, बस इसमें एक जिला ऐड हो जाता है नया, वो कौन सा? देवास। तो इंदौर, इंदौर से देवास, देवास से उज्जैन, उज्जैन से रतलाम और रतलाम से मंदसौर। तो मंदसौर में जाकर ये चंबल नदी से मिल जाती है। तो ये कहलाती है क्षिप्रा नदी। क्षिप्रा नदी की ही एक सहायक नदी है गंभीर नदी, जो इंदौर से ही निकलती है और इंदौर से निकलने के बाद उज्जैन में जाकर मिल जाती है, जिसका नाम है गंभीर नदी। और इंदौर में ही एक छोटी सी नदी और इससे मिलती है, यहीं पर मिला सकते हैं, छोटी सी नदी है यहाँ पर मान लेना इसको, उस नदी का नाम है खान नदी। तो क्षिप्रा की दूसरी जो महत्वपूर्ण सहायक नदी मिलती है वो है खान नदी। इंदौर सिटी इसी खान नदी पर ही बना हुआ है। तो दूसरी सहायक नदी याद रखेंगे यहाँ पर गंभीर नदी। क्षिप्रा नदी के बाद अगर देखा जाए तो देवास के बागली गाँव से, देवास ज़िले के बागली गाँव से उद्गम होता है कालीसिंध नदी का। तो देवास ज़िले के बागली गाँव से किसका उद्गम होगा? तो देवास ज़िले के बागली गाँव से निकलती है कालीसिंध, जो देवास से निकलने के बाद प्रवेश करती है शाजापुर में, और शाजापुर से निकलने के बाद प्रवेश करती है आगे आगर मालवा और राजगढ़ की सीमा पर। तो यहाँ पर शाजापुर में प्रवेश करेगी, शाजापुर से होते हुए ये आ गई यहाँ पर आगर मालवा में, और इस तरफ़ जो मिलेगा वो है राजगढ़। तो आगर मालवा और राजगढ़ की सीमा बनाते हुए ये नदी प्रवेश कर जाएगी राजस्थान में। यहाँ से ये नदी फिर से प्रवेश करेगी राजस्थान में, और राजस्थान से होते हुए ये नदी जाके चंबल नदी से मिल जाएगी। राजस्थान वाला बेल्ट हम राजस्थान के मैप में पढ़ेंगे। अभी केवल याद रखना कि कालीसिंध का उद्गम देवास से होता है, देवास के बाद शाजापुर, शाजापुर के बाद राजगढ़ और आगर मालवा की सीमा बनाते हुए राजस्थान में चंबल नदी से मिल जाएगी। क्लियर हुआ? तो पहली सहायक नदी हो गई हमारी शिवना, दूसरी हमने पढ़ी क्षिप्रा, क्षिप्रा के बाद चंबल की तीसरी सहायक नदी मिलती है कालीसिंध। कालीसिंध के बाद जो अगली सहायक नदी मिलती है वो है पार्वती नदी। तो पार्वती नदी का जो उद्गम है वो सीहोर की आष्टा तहसील से होता है। तो सीहोर की आष्टा तहसील से ये नदी निकलती है। सीहोर से निकलने के बाद ये नदी प्रवेश कर जाती है राजगढ़ में, तो ये राजगढ़ जिला आ जाता है। राजगढ़ में प्रवेश करने के बाद तो राजगढ़ से आगे प्रवाहित होगी और अगला जो जिला मिलता है वो गुना। तो राजगढ़ से ये नदी इंटर करती है गुना में, तो राजगढ़ से कहाँ चली जाएगी? गुना में। और गुना से प्रवाहित होते हुए फिर प्रवेश कर जाएगी राजस्थान में, और राजस्थान से होते हुए फिर जाके ये चंबल नदी से मिल जाएगी। तो ये लगभग क्षिप्रा नदी केवल मध्य प्रदेश में मिलती है, उसके अलावा कालीसिंध और पार्वती दोनों ही नदियाँ कहाँ पर मिल जाती हैं? राजस्थान में जाकर चंबल नदी से मिल जाती है। तो ये था मध्य प्रदेश के अंदर चंबल नदी की स्थिति। अब थोड़ा राजस्थान के अंदर समझ लेते हैं इन्हीं नदियों को। तो सबसे पहले हमने देखा चंबल नदी। तो चंबल नदी का उद्गम होता है इंदौर की जानापाव पहाड़ियों से। इंदौर से निकलने के बाद ये नदी इंदौर, उज्जैन, रतलाम। तो इंदौर, उज्जैन ये हो गया रतलाम, और रतलाम के बाद ये प्रवेश कर जाती है मंदसौर में। तो इसके नीचे दो ज़िले हैं, इंदौर, उज्जैन। इंदौर, उज्जैन के बाद प्रवेश करेगी रतलाम, और रतलाम के बाद ये नदी प्रवेश करेगी मंदसौर में। और मंदसौर में ही हमें इससे एक नदी आकर मिलती है जिसका नाम है क्षिप्रा नदी। तो क्षिप्रा नदी का उद्गम कहाँ से हुआ था? इंदौर से। इंदौर से देवास, देवास से उज्जैन, उज्जैन से रतलाम, और रतलाम से होते हुए मंदसौर ज़िले के अंदर ही ये चंबल नदी से जाकर मिल जाएगी। तो ये हो गई हमारी चंबल नदी। अब यहाँ पर हमें क्या समझना है कि जब ये चंबल नदी से जाकर मिलेगी और मंदसौर ज़िले में ही हमने इससे एक नदी आकर देखी थी शिवना नदी। तो मंदसौर ज़िले में ही गांधी सागर डैम स्थित है और गांधी सागर से कौन सी नदी मिलती थी? शिवना नदी। इसके बाद तो यहीं पर आप शिवना नदी को बना सकते हैं। तो यहीं पर हमें जो नदी मिलती है वो कौन सी है? शिवना नदी। ठीक है, ये लास्ट में पढ़ चुके तो यहीं पर क्या स्थित है? गांधी सागर डैम स्थित है। तो यहाँ तक की स्थिति हम पिछली स्लाइड में मध्य प्रदेश में पढ़ चुके थे। अब इसके बाद ये नदी मध्य प्रदेश से निकलने के बाद प्रवेश करेगी चित्तौड़गढ़ में। तो राजस्थान के किस ज़िले में चंबल नदी प्रवेश करती है? तो राजस्थान के चित्तौड़ गले में ये ज़िले में ये नदी प्रवेश करेगी और चित्तौड़गढ़ को क्रॉस करने के बाद ये कोटा ज़िले में प्रवेश कर जाती है। अब यहाँ पर समझना कि चित्तौड़ ज़िले के अंदर अगर हम देखें तो चित्तौड़गढ़ ज़िले के अंदर ही इस पर एक डैम बना हुआ है जिसको कहते हैं राणा सागर डैम। तो गांधी सागर के बाद जो दूसरा डैम मिलता है इस नदी पर चित्तौड़गढ़ ज़िले में, वो है राणा सागर डैम। इस राणा सागर डैम के आगे ये नदी कोटा ज़िले में प्रवेश करती है और कोटा ज़िले से प्रवाहित होते हुए ये आगे मध्य प्रदेश की सीमा तक पहुँच जाएगी। ठीक है, तो यहाँ तक अभी याद रखेंगे तो ये मध्य प्रदेश की सीमा तक आपका पुनः पहुँच जाती है। तो मध्य प्रदेश से निकली राजस्थान के चित्तौड़गढ़ और कोटा ज़िले से होते हुए पुनः मध्य प्रदेश की सीमा के साथ ये प्रवाहित होगी। अब कोटा ज़िले में हमने क्या पढ़ा था कि चंबल की जो सहायक नदियाँ हैं, जैसे क्षिप्रा नदी तो मंदसौर के अंदर ही मिल जाती, इसके अलावा जो दो नदियाँ, तीन नदियाँ हमने और पढ़ी थी, जिसमें हमने क्षिप्रा के बाद काली सिंधु और पार्वती के बारे में पढ़ा था। तो तीन नदियों में एक नदी तो मिल गई मंदसौर में, जिसका नाम है क्षिप्रा नदी। क्षिप्रा नदी के बाद अगर हम देखें तो इससे मिलने वाली नदी है कालीसिंध नदी। तो क्षिप्रा के बाद कालीसिंध नदी, कालीसिंध नदी का उद्गम कहाँ से होता है? देवास ज़िले से। देवास ज़िले से, तो यहाँ से देवास ज़िले से ये नदी निकल कर आएगी कालीसिंध।
और इससे पहले यहाँ पर दो चीजें और याद रखना, इसी पर जवाहर सागर स्थित है और इसी पर कोटा बैराज स्थित है। तो कोटा जिले में जवाहर सागर डैम और कोटा बैराज डैम का निर्माण किया गया है। तो चंबल नदी पर चार डैम हो गए। मंदसौर जिले में गांधी सागर डैम, चित्तौड़गढ़ में राणा सागर डैम, कोटा जिले में जवाहर सागर और कोटा बैराज की स्थापना की गई है। और इसके बाद जो कालीसिंध नदी है इसका उद्गम देवास जिले से होता है। देवास से प्रवेश करेगी उज्जैन में, उज्जैन से सॉरी देवास से शाजापुर में, शाजापुर से इस साइड जो मिलता है वो हमें आगर मालवा मिलता है और इस साइड जो मिलता है वो है राजगढ़। ये लास्ट मैप में आप देखोगे मैंने करवाया था। तो आगर मालवा और राजगढ़ की सीमा से होते हुए ये नदी प्रवेश कर जाती है राजस्थान में। राजस्थान में जब ये नदी प्रवेश करती है तो राजस्थान का यहाँ पर जो जिला मिलता है तो राजस्थान के झालावाड़ जिले में प्रवेश करेगी। तो राजस्थान के झालावाड़ जिले में और झालावाड़ जिले से ये राजस्थान के बारह जिले में प्रवेश करेगी। तो यहाँ पर क्या मिलेगा हमें झालावाड़ जिला, और झालावाड़ जिले के बाद ये प्रवेश करती है बारह जिले में, और बारह जिले के बाद ये कोटा में जाकर चंबल नदी से मिल जाती है। अब समझ में आया कालीसिंध नदी पूरा। तो कालीसिंध नदी का पूरा अपवाह क्या होगा, तो देवास से निकलेगी, फिर शाजापुर, शाजापुर से आगर मालवा राजगढ़ की सीमा बनाएगी। इसके बाद राजस्थान के झालावाड़ बारह जिले से होते हुए राजस्थान के कोटा में चंबल से मिल जाएगी। तो ये होती है कालीसिंध नदी। कालीसिंध के बाद हमने अगली जो नदी देखी थी वो थी पार्वती नदी। तो पार्वती नदी का उद्गम सीहोर जिले की आष्टा तहसील से पड़ा था। आष्टा तहसील के बाद ये नदी राजगढ़ में प्रवेश की थी और राजगढ़ के बाद ये नदी गुना में प्रवेश की थी और गुना से ये राजस्थान में इंटर करती है। तो यहां से हम पढ़ेंगे इसमें, ये देखो, तो यहां से समझो जरा। तो यहां से आ जाएगी हमारी पार्वती नदी। तो पार्वती नदी का उद्गम कहां से हो रहा था, देवास से। तो यहां से आ जाएगी पहले ये राजगढ़ में, राजगढ़ के बाद ये प्रवेश कर जाएगी गुना में। तो राजगढ़ से प्रवेश करेगी गुना में और गुना के बाद ये नदी प्रवाहित होगी यही बारह जिले में। तो यहाँ पर जो जिला मिलेगा वो बारह जिला ही मिलेगा। और बारह जिले के बाद याद रखना मध्य प्रदेश के श्योपुर जिले की सीमा बनाते हुए, मध्य प्रदेश के श्योपुर जिले की सीमा बनाते हुए कोटा के पास या कोटा में चंबल नदी से जाकर मिल जाएगी। तो पार्वती नदी पुनः श्योपुर जिले की सीमा से होते हुए कोटा में चंबल नदी से जाकर मिल जाती है। इसके बाद, इसके बाद से अगर हम देखें तो चंबल नदी मध्य प्रदेश के श्योपुर, मुरैना और भिंड तीन जिलों की सीमा बनाती है। मध्य प्रदेश के श्योपुर, मुरैना और भिंड तीन जिलों की और उसके साथ साथ राजस्थान के सवाई माधोपुर, करौली और धौलपुर। तो ये छह ज़िले हैं, तीन ज़िले मध्य प्रदेश की तरफ़ से, श्योपुर, मुरैना और भिंड। तीन ज़िले राजस्थान के सवाई माधोपुर, करौली और धौलपुर। इन छह जिलों के मध्य सीमा बनाते हुए ये नदी प्रवेश कर जाएगी उत्तर प्रदेश में और उत्तर प्रदेश में इटावा के पास यमुना नदी से जाकर मिल जाती है। तो उत्तर प्रदेश में केवल एक ही जिला मिलता है, वो है इटावा, और इटावा में यमुना नदी से जाकर ये मिल जाएगी। तो इस तरीके से ये हमारा चंबल नदी का पूरा ड्रेनेज होता है। इसके बाद यहाँ पर एक श्योपुर ज़िले में नदी मिलती है जिसको कहा जाता है सीप नदी। तो श्योपुर ज़िले में एक छोटी सी नदी मिलेगी सीप नदी, जिस जगह पर ये पाली घाट करके एक यहाँ पर जगह मिलती है। तो सीप नदी जिस जगह पर मिलती है, पाली घाट छोड़ देना भी, तो सीप नदी जिस जगह पर मिलती उसी जगह पर एक नदी आपको मिलती है जिसको कहते हैं बनास नदी। तो सीप और सीप से मिलेगी बनास, और जिस जगह पर इन तीनों नदियों का संगम होता है तो यहाँ पर एक त्रिवेणी संगम मिलता है जिसको कहते हैं महेश्वर त्रिवेणी, सॉरी रामेश्वरम, रामेश्वर त्रिवेणी संगम। रामेश्वर नहीं बोलेंगे, रामेश्वर त्रिवेणी संगम। ये किस नदी का संगम है? तो यहाँ पर तीन नदियों का संगम है, बनास नदी। तो इस तरफ़ से जो नदी मिलती है वो बनास है, यहाँ से सीप और यहाँ से क्या मिल जाएगी, चंबल नदी। तो तीन नदियों का संगम, सीप, बनास और चंबल, तीन नदियों के संगम को कहा जाता है त्रिवेणी संगम। और श्योपुर ज़िले में इससे एक नदी आकर मिल जाती है जिसको कहते हैं कूनो नदी। तो ये चंबल की कुछ सहायक नदियाँ होती हैं। तो क्लियर हो गया। तो हमने चंबल नदी की मध्य प्रदेश में स्थिति को समझ लिया और चंबल नदी की राजस्थान में पूरी स्थिति को समझ लिया। अब इन दोनों मैप को मैं एक बार आपके सामने जोड़कर बता दे रहा हूं कि किस तरीके से पूरे मैप को हम कवर कर सकते हैं। तो यहां मैं आपके साथ बना रहा हूं, तो एक बार आप लोग देखें। तो सबसे पहले अगर हम चंबल नदी की बात करें तो चंबल नदी का सबसे पहले उद्गम देखेंगे। तो चंबल नदी का उद्गम, तो ये है चंबल नदी। तो चंबल नदी का उद्गम सबसे पहले किस ज़िले से होता है? इंदौर ज़िले से। तो चंबल नदी कहाँ से निकलेगी? तो हम कहेंगे चंबल नदी का उद्गम होगा इंदौर से। तो इंदौर में कहाँ से होता है? तो इंदौर में चंबल नदी का उद्गम किन पहाड़ियों से होता है? तो हम कहेंगे जाना पाओ की पहाड़ियों से। तो इंदौर की जाना पाओ की पहाड़ियों से इस नदी का उद्गम होगा। इंदौर से निकलने के बाद तो सबसे पहले ये नदी कहाँ जाएगी? इंदौर में। तो इंदौर से निकलने के बाद जब ये नदी आगे प्रवाहित होगी तो इंदौर से निकलने के बाद ये नदी प्रवेश कर जाती है उज्जैन में। तो इंदौर से निकलने के बाद ये नदी प्रवेश करेगी उज्जैन में, और उज्जैन से ये नदी प्रवेश कर जाती है रतलाम में, और रतलाम से प्रवेश करेगी मंदसौर के अंदर। तो यहाँ तक की स्थिति हमें मध्य प्रदेश के अंदर इसकी याद रखनी है। तो ये मध्य प्रदेश की स्थिति हो गई।
ठीक, अब इस मध्य प्रदेश के अंदर अगर हम देखें तो किन किन जिलों से होकर जा रही है, तो सबसे जो उद्गम जिला है वो क्या मिलता है हमें? इंदौर। इंदौर के बाद इस नदी का जो जिला है वो है उज्जैन। तो इंदौर के बाद किस जिले में प्रवेश करेगी? उज्जैन। उज्जैन के बाद प्रवेश करेगी रतलाम, और रतलाम के बाद ये नदी प्रवेश कर जाएगी मंदसौर जिले में। तो क्लियर हुआ यहाँ तक। तो इंदौर की जानापाव की पहाड़ियों से निकलने के बाद ये नदी उज्जैन में प्रवेश करेगी, उज्जैन से आ जाएगी रतलाम और रतलाम से प्रवेश करेगी मंदसौर में। अब मंदसौर में ही हमने देखा था कि मंदसौर में ही इस नदी पर, तो मंदसौर में ही इस नदी पर एक जलाशय बनाया गया है या रिजर्वायर या डैम कह सकते हैं, जिसको कहते हैं गांधी सागर। तो इंदौर में क्या स्थित है इस नदी पर? गांधी सागर डैम। तो ये हमने देखा था कि गांधी सागर डैम किस नदी पर है, चंबल नदी पर, किस जिले में है? मंदसौर में। और इसी जगह पर जहां पर गांधी सागर था, इसी जगह पर एक नदी आकर मिलती थी जिसका नाम था शिवना नदी। तो इससे मिलने वाली नदी का नाम क्या हो जाएगा? शिवना नदी। इसके बाद हमने देखा था कि मंदसौर में ही, मंदसौर में ही इसकी एक सहायक नदी मिलती है जिसका नाम है क्षिप्रा। क्षिप्रा नदी के उद्गम की अगर हम बात करें तो क्षिप्रा नदी का उद्गम भी इंदौर के काकड़ी बरड़ी से होता है। इंदौर से ये नदी निकलने के बाद प्रवेश कर जाती है देवास के अंदर। तो इंदौर से ये नदी कहाँ प्रवेश करेगी? देवास में। देवास से पुनः ये नदी प्रवेश कर जाती है उज्जैन में। तो यहाँ पर फिर से मैं उज्जैन लिख दे रहा हूं। तो देवास से उज्जैन और उज्जैन से फिर सेम रतलाम। तो उज्जैन से कहाँ जाती है? रतलाम, और रतलाम से होती हुई मंदसौर जिले में जाकर मिल जाती है। तो इस तरीके से तो इस नदी को हम क्या कहेंगे? क्षिप्रा नदी। तो ये थी हमारी चंबल नदी, और चंबल के बाद दूसरी नदी जो मिलती है वो कौन सी है? क्षिप्रा नदी। तो इस तरीके से आपको पूरे का पूरा क्षिप्रा नदी का ड्रेनेज मिलेगा। देवास, उज्जैन, रतलाम और मंदसौर जिले में जाकर ये चंबल नदी से मिल जाएगी। इस क्षिप्रा नदी की अगर हम बात करें तो क्षिप्रा नदी की भी हमें एक सहायक नदी मिलती है। तो एक तो इंदौर जिले के अंदर ही मिलती है और एक इंदौर से उज्जैन जिले के अंदर मिलती है। तो जो इंदौर जिले के अंदर मिलती है इसको कहते हैं खान नदी, और जो उज्जैन जिले के अंदर मिलती है इसको कहते हैं गंभीर नदी। तो ये दो नदियां हमें क्षिप्रा नदी से इंदौर जिले और उज्जैन जिले के अंदर मिलती है। इसके बाद अगर हम देखें तो इससे मिलने वाली जो अगली नदी है तो इसी नदी के साथ रतलाम, उज्जैन, देवास सारी नदियां कवर कर, सारे जिलों से होते हुए इसके बाद यहां पर है देवास। तो देवास जिले से एक नदी का उद्गम होता है, ठीक है। देवास जिले से इस नदी का उद्गम होगा बागली गांव से।
तो देवास के बागली गांव से ये नदी निकलेगी और देवास से निकलने के बाद ये प्रवेश करेगी यहाँ पर शाजापुर में। तो इस पर जो अगला राज्य मिलेगा, सॉरी जिला मिलेगा, वो कौन सा होगा? शाजापुर। तो ये प्रवेश कर जाएगी शाजापुर में। शाजापुर से निकलने के बाद शाजापुर से प्रवेश करेगी तो इस नदी पर एक तरफ हमें मिलेगा आगर मालवा। तो दो शहर हमने इस नदी पर पढ़े थे, तो एक तरफ मिलेगा यहाँ पर आगर मालवा, तो यहाँ पर आगर मालवा है, ठीक है। तो यहाँ पर कौन मिलेगा? आगर मालवा। आगर मालवा के इस साइड अगर हम जाएंगे तो यहाँ पर मिलता है हमें राजगढ़। तो आगर मालवा और राजगढ़ के बीच सीमा बनाते हुए ये प्रवेश कर जाएगी राजस्थान में। अब जब ये नदी राजस्थान में प्रवेश करती है तो राजस्थान में ये किस जिले से जाएगी? तो यहां से राजस्थान में प्रवेश करेगी। तो राजस्थान के अंदर हमने इस नदी पर दो जिले पढ़े थे। तो पहला जिला जो हमने पढ़ा था राजस्थान के अंदर, तो राजस्थान में इस नदी पर दो जिले पढ़े थे। तो इस नदी पर पहला जो जिला था वो था झालावाड़। तो पहला जो जिला मिलेगा वो झालावाड़ जिला मिलेगा और दूसरा जो जिला मिलेगा वो बारां जिला मिलेगा। तो झालावाड़ और बारां जिला ये कहां पर आ जाएगी? राजस्थान में। तो राजस्थान के झालावाड़ और बारां जिला से होते हुए कोटा में चंबल नदी से मिल जाएगी। तो अब देखो चंबल नदी, तो यहां पर ये क्लियर हो गया। अब चंबल नदी जब यहां से इंटर करेगी, अब चंबल नदी को लेकर आते हैं, तो चंबल नदी जब यहां से इंटर करेगी तो चंबल नदी प्रवेश करेगी चित्तौड़गढ़ में। तो जब चंबल नदी चित्तौड़गढ़ में प्रवेश करेगी और चित्तौड़गढ़ में ही चंबल नदी पर एक डैम हमने पढ़ा था, एक डैम का नाम है जिसको कहते हैं राणा सागर। तो यहां पर हमें क्या मिलेगा? राणा सागर। तो चित्तौड़गढ़ में ही इस नदी पर क्या बना हुआ है? राणा सागर। और चित्तौड़गढ़ के बाद ये नदी, चित्तौड़गढ़ के बाद ये नदी प्रवेश कर जाती है कोटा में। तो ये पूरे का पूरा यहां से ये मान लो कि कोटा स्टार्ट होगा और कोटा के अंदर ही इस नदी पर दो डैम हम पढ़ते हैं। तो कोटा में ही इस नदी पर बना हुआ है जवाहर सागर और कोटा में ही इस नदी पर हमने पढ़ा था कोटा बैराज। तो ये सारी चीजें हमें कोटा के अंदर मिलेंगी। अब कोटा से जब ये नदी आगे प्रवाहित होगी तो कोटा में हमें जो नदी मिलेगी वो नदी हमें यहां से मिलेगी कालीसिंध नदी। तो ये थी हमारी कालीसिंध नदी। तो कालीसिंध नदी कहां से निकली? देवास से। देवास से कहां गई? शाजापुर में। शाजापुर से राजगढ़ और आगर मालवा की सीमा बनाते हुए राजस्थान, राजस्थान के झालावाड़ और बारां जिले से होते हुए कोटा के अंदर, तो यहां से होते हुए कोटा में ये नदी जाकर मिल जाएगी। अभी तक ये कोटा रहेगा, तो कोटा के अंदर ही ये नदी जाके मिलेगी। अब कोटा से ये नदी आगे प्रवाहित होगी। अब देखते हैं इसके बाद जो अगली नदी थी वो हमें मिलती है पार्वती नदी। तो पार्वती नदी का उद्गम कहां से हो रहा था? देवास के, सॉरी सीहोर से। तो कहां से उद्गम होता है? सीहोर से। सीहोर में एक जगह मिलती है आष्टा।
तो सीहोर के आष्टा से इस नदी का उद्गम होगा। इस नदी को कहा जाता है पार्वती नदी। तो सीहोर के आष्टा से किस नदी का उद्गम होता है? पार्वती नदी का। तो सीहोर के आष्टा से पार्वती नदी निकलती है और ये प्रवेश कर जाती है सेम राजगढ़ ज़िले में। तो सीहोर के आष्टा से निकलने के बाद ये कहाँ प्रवेश करेगी? यही जिला जो यहाँ पर राजगढ़ है वो यहीं पर आपको दिखाई देगा। मैं दोबारा लिख दे रहा हूँ, राजगढ़ के अंदर। जब ये नदी राजगढ़ से प्रवेश करेगी तो राजगढ़ से याद रखना है, तो राजगढ़ के बाद जब ये नदी जाएगी तो इस साइड मुड़ेगी। तो जैसे ये इस साइड मुड़ेगी तो यहाँ पर आपको जो जिला मिलेगा वो होगा गुना जिला। तो राजगढ़ के बाद किस जिले में जाएगी? गुना जिले में। तो राजगढ़ से प्रवेश करेगी गुना में और गुना के बाद ये इस तरफ़ राजस्थान में प्रवेश कर जाएगी। तो यहाँ पर फिर से बारह जिला आ जाएगा। ये पूरे का पूरा बारह जिला है। तो राजस्थान के किस जिले में पहुँच जाएगी? बारह जिले में। और बारह जिले से होते हुए ये फिर से इस तरीके से मुड़ेगी और श्योपुर की सीमा के साथ यहाँ से सीमा बने। देखो यहाँ पर ये कौन सा जिला आ जाएगा? श्योपुर जिला। तो यहाँ पर आ जाएगा मध्य प्रदेश का श्योपुर जिला और यहाँ से अभी तक ये पूरे का पूरा कोटा ही रहेगा और यहाँ से कोटा की सीमा खत्म हो जाएगी। तो ये कोटा में ही जाकर श्योपुर जिले के पास में मिल जाएगी। अब इसके बाद जब ये नदी आगे बढ़ेगी, श्योपुर के आगे जब ये नदी बढ़ेगी तो श्योपुर के आगे हमें मिल जाएगा यहाँ पर मुरैना और मुरैना के बाद मिलेगा भिंड। अब यहाँ पर याद रखें, श्योपुर जिले में इससे एक नदी मिलती है जिसको कहा जाता है सीप नदी। तो श्योपुर जिले में ही कौन सी नदी मिलती है? सीप नदी। जिस जगह पर सीप नदी मिलती है उसी जगह पर राजस्थान की तरफ से आकर एक नदी मिलती है जिसे कहते हैं बनास नदी। तो राजस्थान की तरफ से कौन सी नदी मिलती है? बनास। तो सीप नदी और बनास नदी जिस जगह पर मिलती हैं उसको कहा जाता है त्रिवेणी संगम। त्रिवेणी या रामेश्वरम, रामेश्वरम या रामेश्वर याद रख लेना, रामेश्वर त्रिवेणी संगम। तो ये तीनों नदियों का यहाँ पर एक संगम मिलता है। कौन कौन सी? चंबल नदी, बनास नदी और सीप नदी। सीप नदी के बाद जो अगली नदी हम देखते हैं तो यहाँ पर मिल जाती है एक छोटी सी नदी जिसको कहा जाता है कूनो, कूनो नदी। ये भी श्योपुर में मिलेगी। इसके बाद ये नदी प्रवेश कर जाएगी मुरैना में, मुरैना से प्रवेश कर जाती है भिंड जिले में। अब जैसे भिंड जिले में प्रवेश करेगी तो भिंड जिले के दक्षिण में इंटर करते हुए इस तरीके से और आगे जाकर ये प्रवेश कर जाएगी यूपी में, और यूपी में जाकर मिल जाती है किस नदी से? यमुना नदी के साथ। तो यूपी में ये किस नदी से मिल जाएगी?
यमुना नदी के साथ जाकर मिल जाएगी। किस जगह पर मिलेगी? इटावा के पास में। तो इस तरीके से हमारा ये पूरे का पूरा चंबल नदी का मैप यहाँ पर कंप्लीट होता है। तो आप पूरे फॉर्मेट में एक साथ भी पढ़ सकते हैं, लेकिन यहाँ पर अगर हम डायरेक्ट इसको पढ़ते हैं तो हमें जिले क्लियर नहीं हो पाते कि आखिर ये नदी किन किन जिलों से होकर जाती है। तो इसलिए एक बार आप मध्य प्रदेश के जिलों की जो मैंने स्थिति बताई है उसको अच्छे से कवर करो, उसके बाद राजस्थान के जिलों की स्थिति कवर करो, फिर दोनों मैप को एक साथ जोड़कर भी आप पढ़ सकते हैं। अब मैं पूरी नदी को एक एक करके पूरा डिटेल से बताता हूं। सबसे पहले अगर हम बात करें चंबल नदी, अब जितना भी पढ़ा है उसको पूरे को अप्लाई करते हैं। तो चंबल नदी का उद्गम कहां से होता है? तो चंबल नदी का उद्गम इंदौर जिले की जानापाव की पहाड़ियों से होता है। यहां से निकलने के बाद जब चंबल नदी इस क्षेत्र से निकलेगी तो यहां से होते हुए ये प्रवेश कर जाती है उत्तर प्रदेश में, और उत्तर प्रदेश में इटावा के पास यमुना नदी से जाकर मिल जाती है। इस नदी की जो टोटल लेंथ है वो नौ सौ पैंसठ किलोमीटर मिलती है। तो केवल हमें तीन पॉइंट अभी याद रखने हैं। तो इस नदी का उद्गम कहां से होता है? जानापाव की पहाड़ियों से। इस नदी का मुहाना कहां पर है? हम कह सकते हैं इस नदी का मुहाना यमुना नदी से इटावा उत्तर प्रदेश में है। इस नदी की टोटल लंबाई नौ सौ पैंसठ किलोमीटर है, जिसमें से 320 किलोमीटर ये नदी मध्य प्रदेश में प्रवाहित होती है। इस नदी का पुराना नाम मिलता है चर्मावती। तो पुरानी कथाओं के आधार पर इसको चर्म की नदी या चर्मावती, चर्मावती शब्द चमड़े से लिया गया तो चर्मावती के नाम से भी जाना जाता है, और इसको कामधेनु के नाम से भी जाना जाता है, और इसको कई बार लोग श्रापित नदी के नाम से भी जानते हैं, और ये एक बहुत ही साफ सुथरी नदी भी है। इसके अलावा इसका जो टोटल ड्रेनेज है वो एक लाख तीस हजार छह सौ इकहत्तर स्क्वायर किलोमीटर मिलता है, जिसमें से मध्य प्रदेश के अंदर इसका सत्तावन हजार चौवन किलोमीटर मध्य प्रदेश के अंदर स्क्वायर किलोमीटर एरिया इसका मिलता। तो ये चार पॉइंट हमें यहाँ पर याद रखना है। उद्गम कहां से हुआ? जानापाव की पहाड़ियों से। मुहाना चंबल में है, लेंथ नौ सौ पैंसठ किलोमीटर है, जिसमें से 320 किलोमीटर केवल एमपी में प्रवाहित होती है। टोटल जो इसका अपवाह क्षेत्र है वो एक लाख तीस हजार है, जिसमें से सत्तावन हजार ये केवल मध्य प्रदेश में प्रवाहित होती है। ठीक है, और इसी नदी के द्वारा, चंबल नदी के द्वारा ही कटाव करके अपरदन अपक्षय की प्रक्रिया के द्वारा रिवाइन लैंड का निर्माण किया गया है, बीहड़ भूमि या खड्ड भूमि का निर्माण किया गया। तो इसी नदी से जुड़े हुए हमें क्या मिल जाते हैं? रिवाइन लैंड मिल जाते हैं, बीहड़ क्षेत्र मिल जाते हैं। इसके बाद अगर हम देखें तो पहले याद रखना हमेशा नदी का उद्गम बताओ, उसके बाद नदी का मुहाना बताओ, उसके बाद उसकी लेंथ वगैरह बताएं, इसके बाद इस नदी का पूरा अपवाह बता सकते हैं। तो ये नदी किस जगह से निकल कर आती है? तो सबसे पहला जो उद्गम क्षेत्र है वो इस नदी पर मिलता है हमें इंदौर। तो पूरे के पूरे अपवाह क्षेत्र को अगर हम इसका समझे तो सबसे पहले मिलेगा इंदौर, इंदौर के बाद इस नदी पर मिलता है उज्जैन। तो इंदौर के बाद कहां प्रवेश करेगी? उज्जैन में।
इंदौर, उज्जैन। उज्जैन के बाद प्रवेश करेगी रतलाम और रतलाम के बाद प्रवेश करती है मंदसौर में। तो याद रखना कि ये जो चार स्थान हम पढ़ रहे हैं, ये केवल मध्य प्रदेश के अंदर हैं। ये कहाँ पर मिलते हैं? मध्य प्रदेश के चार ज़िले, रतलाम, उज्जैन, मंदसौर और इंदौर। इसके बाद मंदसौर को जैसे ही ये नदी क्रॉस करती है तो मंदसौर को क्रॉस करने के बाद ये नदी प्रवेश कर जाती है राजस्थान के चित्तौड़गढ़ में और चित्तौड़गढ़ से प्रवेश करती है ये राजस्थान के कोटा ज़िले में। तो ये जो दो ज़िले हैं, ये राजस्थान के अंतर्गत आते हैं स्वतंत्र रूप से। और कोटा ज़िले के बाद ये नदी प्रवेश करती है मध्य प्रदेश के श्योपुर में। तो एक तरफ़ मध्य प्रदेश के श्योपुर ज़िले की सीमा लगती है और एक तरफ़ राजस्थान के सवाई माधोपुर की सीमा लगती है। तो ये दोनों बॉर्डर पर आ जाएँगे। तो ये दोनों ही बॉर्डर पर होंगे, एक तरफ़ श्योपुर और एक तरफ़ मिलेगा सवाई माधोपुर। इसके बाद आगे बढ़ते हैं तो श्योपुर के बाद मिलता है एक तरफ़ मुरैना और राजस्थान की तरफ़ मिलता है इसमें करौली। फिर मुरैना के बाद मिलता है मध्य प्रदेश की तरफ़ भिंड और राजस्थान की तरफ़ मिलता है धौलपुर। तो ये तीन जो ज़िले यहाँ पर मिलते हैं तो ये मध्य प्रदेश और राजस्थान की सीमा वाले ज़िले हैं। तो इसका मतलब है कि पहले ये नदी स्वतंत्र रूप से मध्य प्रदेश में प्रवाहित होती है, फिर स्वतंत्र रूप से राजस्थान में प्रवाहित होती है, फिर ये मध्य प्रदेश और राजस्थान की सीमा पर प्रवाहित होती है, जिसमें से तीन ज़िले मध्य प्रदेश के हैं, श्योपुर, मुरैना, भिंड और तीन ज़िले राजस्थान के, सवाई माधोपुर, करौली और धौलपुर। इसके बाद ये नदी इटावा में यमुना नदी से जाकर मिल जाती है। उत्तर प्रदेश के केवल इटावा में प्रवाहित होगी। तो ये पूरे का पूरा अपवाह तंत्र हमने देख लिया। तो ड्रेनेज सिस्टम में अगर मध्य प्रदेश से देखें तो मध्य प्रदेश से इंदौर, उज्जैन, रतलाम, मंदसौर और उसके बाद सीमा पर जो मिलते हैं वो श्योपुर, मुरैना, भिंड। और राजस्थान के अंदर देखें तो चित्तौड़गढ़ और कोटा और सीमा पर जो मिलते हैं सवाई माधोपुर, करौली और धौलपुर। और यूपी के अंदर केवल एक ही जिला मिलता है जिसका नाम है इटावा। तो इस तरीके से तीसरे चौथे पॉइंट के अंदर उद्गम उद्गम के बाद मुहाना, लेंथ, अपवाह क्षेत्र और पूरे का पूरा इसका, सॉरी, अपवाह एरिया और उसके बाद इसका पूरे का पूरा आप अपवाह क्षेत्र बता सकते हैं कि ये कितने क्षेत्र में प्रवाहित होती है। तीन राज्यों के अंदर ये नदी प्रवाहित होती है। इसके बाद जो आपसे पूछा जाता है वो किसी भी नदी की सहायक नदियाँ पूछ सकते हैं कि चंबल नदी की कौन कौन सी सहायक नदियाँ। तो चंबल की सहायक नदियों की अगर हम बात करें तो इसके अंदर एक नदी हमने पढ़ी थी क्षिप्रा, ये सब हम पढ़ चुके हैं। तो सबसे पहली नदी मिलती क्षिप्रा, क्षिप्रा के बाद कालीसिंध, कालीसिंध के बाद पार्वती, पार्वती के बाद सीप, सीप के बाद कुनो। तो ये एक तरफ़ से नदी मिलती है और उस साइड से जाएँगे तो शिवना, बामनी, कुराल और बनास। तो ये चार नदियाँ आपको शिवना, बामनी, कुराल और बनास, इसमें खास तौर पर केवल दो नदियाँ याद रखेंगे, एक बनास और एक शिवना। ये चाहो तो राजस्थान की दो नदियाँ आप और याद रख सकते हैं। तो जो नदियाँ, तो ये सारी की सारी नदियाँ किधर से जा रही हैं? ये नदियाँ मध्य प्रदेश की तरफ़ से चंबल नदी में मिलती हैं। और ये नदियाँ राजस्थान की तरफ से, ये किधर से आती हैं? राजस्थान की तरफ से चंबल नदी में मिलती हैं। तो इस तरीके से ये नदियाँ जो कहलाएँगे ये सारी की सारी राइट हैंड की नदियाँ कहलाएँगी, और ये सारी नदियाँ हैं जो वो किधर की कहलाएँगी? लेफ्ट हैंड की नदियाँ। तो कई बार राइट और लेफ्ट के अकॉर्डिंग भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो चंबल नदी से राजस्थान में लेफ्ट हैंड से नदियाँ मिलती हैं और मध्य प्रदेश में राइट हैंड से नदियाँ मिलती हैं। तो राजस्थान से मिलने वाली नदियाँ कौन कौन सी होगी? बामनी हो गई, कुराल हो गई, बनास हो गई और शिवना। तो बामनी, कुराल, चाकन और बनास और शिवना, चाकन भी आप ऐड कर सकते हैं। और मध्य प्रदेश की तरफ से जो नदियाँ मिलती हैं वो है क्षिप्रा, कालीसिंध, पार्वती, सीप और कुनो। और क्षिप्रा की दो सहायक नदियाँ हमने पढ़ी थी, एक का नाम था खान नदी और एक का नाम था गंभीर नदी। और काली सिंध की हमने दो सहायक नदियाँ जानते हैं, यहाँ पर आपको मिलेंगी एक आहू नदी और एक परबन नदी। छोटी छोटी नदियाँ हैं, परबन नदी आपको श्योपुर के बेल्ट के आसपास ही मिल जाएगी और आहू नदी राजस्थान में मिलेगी। तो दो काली सिंध की भी सहायक नदियाँ याद रख सकते हैं। तो ट्रिब्यूटरीज हमने पढ़ ली। ट्रिब्यूटरीज के बाद चंबल नदी पर हमने चार प्रोजेक्ट पढ़े थे, गांधी सागर, राणा सागर, जवाहर सागर और कोटा बैराज। तो चंबल नदी पर चार प्रोजेक्ट है, गांधी सागर, राणा सागर, जवाहर सागर और कोटा बैराज। ये दोनों जो प्रोजेक्ट हैं ये कोटा में स्थित थे। ये प्रोजेक्ट आपका चित्तौड़गढ़ में स्थित था और ये मंदसौर जिले में स्थित था। तो राजस्थान में, सॉरी मध्य प्रदेश के अंदर बना हुआ है गांधी सागर और राजस्थान में इस पर जो पहला बना हुआ है वो है राणा सागर चित्तौड़गढ़ जिले के अंदर। दूसरा हमें मिलता है जवाहर सागर कोटा जिले में और तीसरा मिलता है कोटा बैराज जो कोटा जिले में ही स्थित है। तो इस तरीके से तीन प्रोजेक्ट भी आप चंबल नदी के बता सकते हैं। और इसके ऊपर दो जलप्रपात हैं, एक जलप्रपात राजस्थान में स्थित है जिसका नाम है चुलिया जलप्रपात और एक जलप्रपात आपका मध्य प्रदेश में स्थित है इंदौर जिले के अंदर जिसका नाम है जाड़ीदाहा जलप्रपात। तो इस तरीके से आपकी चंबल नदी की, तो चंबल नदी का उद्गम हमने कंप्लीट कर लिया। एक बार स्क्रीनशॉट ले लो फिर देखते हैं इसको। इसके बाद आती है क्षिप्रा नदी। तो एक बार पूरा चंबल नदी को समझ लो तो चंबल नदी का उद्गम इंदौर जिले की जानापाव की पहाड़ियों से होता है। इंदौर से निकलने के बाद ये नदी उज्जैन में प्रवेश करती है। उज्जैन से निकलने के बाद ये नदी रतलाम और मंदसौर में प्रवेश करती है। मंदसौर से निकलने के बाद राजस्थान के चित्तौड़गढ़ और कोटा जिले से होते हुए उसके बाद मध्य प्रदेश और राजस्थान की सीमा पर श्योपुर, मुरैना, भिंड, सवाई माधोपुर, करौली और धौलपुर के मध्य सीमा बनाते हुए उत्तर प्रदेश में यमुना नदी से इटावा के पास में जाके मिल जाती है। इस नदी की सहायक नदियों की अगर हम बात करें तो मंदसौर में लेफ्ट हैंड से मिलने वाली नदी है शिवना। शिवना के बाद राजस्थान से चाकन, कुराल और बामनी नदी आकर मिल जाती है, जामनी नदी। और इसके बाद इसमें एक नदी मिलती है श्योपुर में सीप नदी के पास में जिसका नाम है बनास नदी। तो श्योपुर की सीप नदी, राजस्थान की बनास नदी और चंबल नदी के संगम को कहा जाता है रामेश्वर त्रिवेणी संगम।
इसके बाद चंबल नदी से मिलती है क्षिप्रा नदी। क्षिप्रा नदी मध्य प्रदेश के इंदौर के काकड़ी बरड़ी से निकलने के बाद प्रवेश करती देवास। देवास से उज्जैन, रतलाम और मंदसौर में जाकर चंबल नदी से मिल जाती। इसकी दो सहायक नदियां थी, खान नदी और गंभीर नदी। इसके बाद हम पढ़ते हैं कालीसिंध नदी, जो देवास जिले के बागली गांव से निकलती है। देवास जिले के बागली गांव से निकलने के बाद शाजापुर, आगर मालवा, राजगढ़ की सीमा बनाते हुए राजस्थान के झालावाड़ और बारां जिले से होते हुए कोटा जिले में जाकर मिल जाती। इसके बाद पार्वती नदी, जो सीहोर जिले की आष्टा तहसील से निकलती है और मध्य प्रदेश के राजगढ़, गुना से होते हुए राजस्थान के बारां और श्योपुर की सीमा के पास में कोटा में जाके मिल जाती है। फिर श्योपुर के अंदर हमें सीप और कूनो नदियां मिलती हैं। इस नदी पर चार डैम हैं। मंदसौर जिले में गांधी सागर, चित्तौड़गढ़ में राणा सागर और कोटा में जवाहर सागर और कोटा बैराज। इंदौर में इस नदी पर झाड़ीदाहा जलप्रपात स्थित है और राजस्थान का इसमें चुलिया जलप्रपात स्थित है। नौ सौ पैंसठ किलोमीटर इसकी टोटल लेंथ मिलती है। तो इस तरीके से हमने चंबल नदी कंप्लीट कर ली। चंबल के बाद एक दो बातें हम क्षिप्रा नदी के बारे में पढ़ लेते हैं। तो क्षिप्रा नदी का उद्गम कहां से होता है? काकड़ी बरड़ी हिल इंदौर से। इंदौर से निकलने के बाद ये नदी प्रवेश करती है देवास में, ठीक है, सॉरी यहां पर देवास आएगा। इंदौर के बाद यहां पर देवास ऐड कर लेना, आया नहीं है। देवास के बाद ये प्रवेश करेगी उज्जैन में। उज्जैन में ही क्षिप्रा नदी पर कुंभ मेले का आयोजन किया जाता है। उसके बाद ये प्रवेश करेगी रतलाम में और लास्ट में पहुंचेगी मंदसौर। तो देवास, इंदौर, देवास, उज्जैन, रतलाम और मंदसौर, और मंदसौर जिले में ही चंबल नदी से जाकर ये मिल जाएगी। तो चंबल नदी के साथ इसका संगम होगा, ठीक है। तो ये क्षिप्रा नदी की बात हो गई और चंबल नदी जाके यमुना नदी से मिल जाती है। क्षिप्रा नदी की दो सहायक नदियां हैं, एक नदी का नाम है गंभीर और एक नदी यहाँ छोटी सी मिलती है जिसको कहा जाता है खान नदी। तो यहां पर मिलेगी खान नदी। तो ये आपको क्षिप्रा नदी के बारे में याद रखना। डेटा को देख लेते हैं। तो क्षिप्रा नदी का उद्गम काकड़ी बरड़ी हिल देवास से होता है, यहाँ देवास लिख लेंगे। इस नदी का जो मुहाना है वो चंबल नदी में है और चंबल नदी में कहां पर है? मंदसौर जिले के अंदर। क्लियर हुआ। इस नदी की टोटल लेंथ 195 एक सौ पंचानवे किलोमीटर है। इसका पुराना नाम जो मिलता है वो हमें अवंती मिलता है। इस नदी की जो ट्रिब्यूटरीज हैं वो दो हैं, एक नदी का नाम है खान और एक नाम है गंभीर। तो खान और गंभीर इसकी दो सहायक नदियां हैं। और इसके बाद अगर हम देखें इसका पूरे का पूरा जो अपवाह क्षेत्र है वो मध्य प्रदेश के अंदर ही हमें मिलता है, जिसमें इंदौर, उज्जैन, रतलाम और मंदसौर। देवास और ऐड कर लेंगे, इंदौर के बाद देवास, देवास के बाद उज्जैन, रतलाम और उसके बाद प्रवेश करती है मंदसौर के अंदर। तो ये क्षिप्रा नदी के बारे में याद रख सकते हैं।
क्षिप्रा नदी के बाद हमें मिलती थी कालीसिंध नदी, दूसरी सहायक नदी। तो कालीसिंध नदी का उद्गम कहाँ से होता था? देवास के बागली गांव से। तो देवास के बागली गांव से निकलने के बाद ये नदी प्रवेश करती थी शाजापुर में। शाजापुर के बाद ये प्रवेश करती है आगर मालवा और राजगढ़ की सीमा पर। तो इस पर कौन सा जिला मिलेगा? शाजापुर। शाजापुर के बाद ये आगर मालवा और राजगढ़ की सीमा से होते हुए राजस्थान में प्रवेश करती है और राजस्थान में जो पहला जिला मिलता है वो झालावाड़ है। झालावाड़ के बाद जो मिलता है वो बारां जिला है और बारां जिला के बाद ये कोटा में जाकर चंबल नदी से मिल जाती है। तो कोटा में किस नदी से जाकर मिलेगी? चंबल नदी से। तो ये इसका पूरे का पूरा अपवाह होता है। ये हटा देना चित्तौड़गढ़, जरूरत नहीं इसकी, चंबल लिख लेना इसकी जगह पर। अब इसकी ओरिजिन की और इसकी दो सहायक नदी है। एक नदी मिलती है परबन, ये लगभग श्योपुर के आसपास आपको मिल जाएगी, और एक राजस्थान की तरफ से छोटी सी नदी मिलती है आहू नदी। तो आहू और परबन इसकी दो अन्य सहायक नदियां हैं। तो ओरिजिन इसका कहां से होता है? बागली गांव देवास से। मोहाना इसका कहां पर है? तो मोहाना हम इसका कहेंगे चंबल नदी में कोटा के पास में मिलता है और लेंथ इसकी टोटल 230 किलोमीटर मिलती है। ट्रिब्यूटरी आहू और परबन है। ड्रेनेज की अगर हम बात करें तो ड्रेनेज मध्य प्रदेश के किन जिलों से मिलता है? तो हम कह सकते हैं देवास, शाजापुर, आगर मालवा और राजगढ़, चार जिलों में मिलता है। और राजस्थान के झालावाड़, बारां और कोटा जिले में मिलता है। सॉरी, ये उल्टा हो गया, यहाँ पर राजस्थान का मैप आना था, ये हटा देना, तो राजस्थान लिख लेना, ठीक है, ये हटा देंगे, राजस्थान का आएगा यहाँ पर। तो राजस्थान के झालावाड़, बारां और कोटा जिले में इसका एरिया हमें मिल जाएगा। इसके बाद एक लास्ट नदी इसकी मिलती है जिसका नाम है पार्वती नदी। तो पार्वती नदी का उद्गम कहां से होता है? आष्टा सीहोर से। सीहोर से निकलने के बाद ये नदी प्रवेश करती है राजगढ़ में, और राजगढ़ के बाद ये नदी प्रवेश करती है गुना में, और गुना के बाद फिर ये श्योपुर की सीमा के पास में, श्योपुर की सीमा यहां पर बारां जिला आ जाएगा, ठीक है। श्योपुर की सीमा के पास में कोटा जिले में जाकर किससे मिल जाएगी? चंबल नदी से मिल जाएगी। ये स्लाइड आ जाएगी अभी आगे, ये आ गई, तो ये चंबल नदी से जाकर मिल जाएगी। तो यहां पर आप लिख लेंगे चंबल नदी। तो उद्गम लिख लिया आष्टा, माउथ हो गया चंबल कोटा, लेंथ हो गई 436 किलोमीटर। ड्रेनेज अगर इसका देखें तो मध्य प्रदेश के किन किन जिलों में है? सीहोर, राजगढ़, गुना और श्योपुर। ये फिर से मैप गड़बड़ हुआ है, यहां पर आप राजस्थान का मैप करेंगे तो राजस्थान के बारां और कोटा जिले में ये नदी प्रवाहित होती है। तो इस तरीके से हमने चंबल नदी और चंबल की सहायक नदियों के बारे में पूरा कंप्लीट कर लिया है। सीप और कोनो इसकी छोटी-छोटी सहायक नदियां हैं, उनकी डिटेल स्टडी करने की जरूरत नहीं है। तो ये आपकी पूरी की पूरी नदियां यहाँ पर कंप्लीट होती हैं, ठीक है। तो हमने चंबल नदी और चंबल की सहायक नदियों के बारे में कंप्लीट कर लिया है। अगली क्लास जो हम करेंगे उसके अंदर सिंध, बेतवा और केन, इन तीन नदियों के बारे में पढ़ेंगे, जिससे आपका यमुना नदी का तंत्र पूरा कंप्लीट हो जाएगा। और फिर एक क्लास के अंदर हम टॉन्स और सोन नदी को कंप्लीट करेंगे तो पूरा गंगा यमुना का जो मध्य प्रदेश के साथ तंत्र जुड़ा हुआ वो आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो धीरे धीरे हम सारी नदियों को मध्य प्रदेश की कंप्लीट कर लेंगे। मिलते हैं अगली क्लास में। धन्यवाद।